हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? और मैं विजय कुशवाहा और आप देख रहे हैं bajrang beej bhandar यूट्यूब चैनल। और इस समय जुलाई का महीना चल रहा है, खरीफ सीजन का समय चल रहा है और इस समय हमारे भारत देश में पत्ता गोभी की खेती काफी बड़े पैमाने पर की जाती है और कई स्थानों पर पत्ता गोभी की खेती काफी अच्छी तरीके से लगाई जाती है। तो जब भी किसान भाई पत्ता गोभी की खेती करते हैं तो सबसे पहले वैरायटियों का चयन करते हैं और जब वैरायटियों का चयन करते हैं तो कुछ बातों को ध्यान में रखते हुए वैरायटियों का चयन करते हैं, जैसे कि वैरायटी ऐसी हो जो रोग और कीटों के प्रति प्रतिरोधी हो और ऐसी वैरायटी हो जो अधिकतम उत्पादन देने वाली हो और ऐसी वैरायटी हो कि उसको हम सभी प्रकार की मिट्टियों में लगा सकें और उसके जो फल हैं एक लंबे समय तक सुरक्षित बने रहें। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हम पत्ता गोभी की वैरायटियों का चयन करते हैं। तो आज हम पत्ता गोभी की टॉप हाइब्रिड किस्मों के बारे में बात करेंगे कि ये वैरायटी कैसी है, इनकी क्या क्या विशेषताएं हैं, इनकी बीज दर कितनी लगती है, इनको हम किन किन मिट्टियों में लगा सकते हैं, किन किन राज्यों में लगा सकते हैं, सभी बातों पर चर्चा करेंगे। तो जो भी लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे खेती संबंधित नई नई जानकारी आपको यहाँ से मिलती रहे। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आज हम बात करेंगे पत्ता गोभी की टॉप हाइब्रिड किस्मों के बारे में। उनमें जो पहली किस्म है वो है कीर्ति, जो कि एडवांटा सीड्स कंपनी की ये वैरायटी है। ये वैरायटी जल्दी तैयार हो जाती है। इसकी फसल रोपाई करने के लगभग 55 से 60 दिन में तैयार हो जाती है। इसके फलों का एक औसतन वजन लगभग 800 ग्राम से लेकर 1 किलोग्राम तक होता है। इस वैरायटी के जो फल हैं उनमें अधिक समय तक रखने की क्षमता होती है और इसके फल काफी आकर्षक होते हैं, गहरे हरे होते हैं, गोल और एक समान आकार के होते हैं। इस वैरायटी को हम एक अर्ली वैरायटी के रूप में भी जानते हैं। इस वैरायटी को खरीफ, रबी और जायद तीनों सीजन में लगा सकते हैं। आप रबी सीजन में भी लगा सकते हैं, खरीफ सीजन में भी लगा सकते हैं और आप इसको जायद सीजन में भी लगा सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि आप इसको वर्ष में कभी भी किसी भी समय लगा सकते हैं। इसके बाद एक दूसरी वैरायटी है जो कि मैको नंबर एक सौ उनतालीस है, जो कि ये मैको सीड्स कंपनी की ये वैरायटी है। इस वैरायटी की फसल रोपाई करने के लगभग पैंसठ से सत्तर दिन में तैयार हो जाती है। इस वैरायटी के फलों का एक औसतन वजन लगभग एक किलोग्राम से डेढ़ किलोग्राम तक होता है। इस वैरायटी के फलों को भी हम एक लंबे समय तक रख सकते हैं, लगभग 15 से 20 दिनों तक आप इसके फलों को रख सकते हैं।
इसके फल भी काफी हरे होते हैं और आकर्षक होते हैं। इस वैरायटी को भी आप खरीफ, रबी और जायद तीनों सीजन में लगा सकते हैं। इसके बाद एक तीसरी वैरायटी है जो कि green challanger है। green challanger जो कि सेमिनिस कंपनी की ये वैरायटी है। इस वैरायटी की फसल रोपाई करने के लगभग 70 से 75 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस वैरायटी के फलों का एक औसतन वजन लगभग 1 किलोग्राम से लेकर 1.5 किलोग्राम तक होता है। इस वैरायटी के फलों को भी हम लगभग 15 से 20 दिनों तक सुरक्षित रख सकते हैं। इस वैरायटी के फलों में भी अधिक समय तक रखने की क्षमता होती है। इस वैरायटी के फल नीले, हरे और गोल आकार के होते हैं और इसके फल भी काफी आकर्षक होते हैं। इस वैरायटी को भी आप खरीफ, रबी और जायद तीनों सीजन में लगा सकते हैं। इसके बाद एक चौथी वैरायटी है जो कि checkmate है, जो कि ये एक्शन हाइब्रिड कंपनी की ये वैरायटी है। इस वैरायटी की फसल रोपाई करने के 60 से 65 दिन में पककर तैयार हो जाती है और इसके फलों का एक औसतन वजन 700 ग्राम से लेकर 1 किलोग्राम तक होता है। इस वैरायटी के फलों में भी 15 से 20 दिन तक रखने की क्षमता होती है। इसके फल काफी आकर्षक होते हैं, गहरे हरे, गोल और एक समान आकार के होते हैं और इस वैरायटी में फल फटने की समस्या देखने को नहीं मिलती है। इस वैरायटी को आप रबी सीजन में लगा सकते हैं और इसको आप खरीफ सीजन में भी लगा सकते हैं। तो ये पत्तागोभी की हमने आपको टॉप 4 हाइब्रिड किस्में बताई हैं। मार्केट में और भी कंपनियों की अलग-अलग वैरायटियां आती हैं, बहुत सारी वैरायटियां मार्केट में आती हैं। आपके यहाँ कौन-कौन सी वैरायटी लगाई जाती हैं आप कमेंट करके हमको बता सकते हैं। बात करें कि इन वैरायटियों को हम किन-किन मिट्टियों में लगा सकते हैं, तो इन वैरायटियों को आप दोमट मिट्टी, बलुई दोमट मिट्टी, हल्की चिकनी मिट्टी, हल्की रेतीली मिट्टी, पीली मिट्टी, इन प्रकार की मिट्टियों में आप इन वैरायटियों की सफलतापूर्वक खेती कर सकते हैं। बात करें कि इनको हम किन किन राज्यों में लगा सकते हैं, तो इन वैरायटियों को आप उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, इनके अलावा और भी राज्यों में आप इनकी खेती कर सकते हैं। बात करें कि जब भी हम इनकी बुआई करते हैं तो इनकी बीज दर कितनी लगती है, तो इनकी बीज दर आपके लगाने के समय पर, लगाने के स्थान पर और लगाने की विधि पर निर्भर करती है कि इनकी बीज दर कितनी लगती है। पहले हम इनकी नर्सरी तैयार करते हैं, नर्सरी तैयार करने के बाद इनको हम ट्रांसप्लांट करते हैं। एक एवरेज लगभग 1 एकड़ खेत की रोपाई के लिए लगभग 200 ग्राम से लेकर 500 ग्राम बीज की आवश्यकता पड़ती है। और यहाँ पर हमने आपको जो बीज की मात्रा बताई है वो आपके लगाने के समय पर, लगाने के स्थान पर और लगाने की विधि पर निर्भर करती है और बीज दर कम ज्यादा भी हो जाती है।
तो ये रही पत्तागोभी की टॉप चार हाइब्रिड किस्में। तो आप देखते रहिए bajrang beej bhandar यूट्यूब चैनल और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। और हमारा फेसबुक पेज है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप वहां पर फॉलो कर सकते हैं। और हमारा एक दूसरा चैनल भी है जो कि वीके मोटिवेशन के नाम से है, वहां पर आपको मोटिवेशनल वीडियो सुनने को मिलेगी, वहां पर जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हमारा Instagram पर भी पेज है, Instagram पर भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय जवान जय किसान।